असलाम लेकुम फ्रेंड, मेरी आज की डिश का नाम है लहौरी नली बॉंग इसके लिए हमें जिन चीजों की जुरूरत है सबसे पहले गोश हमने लिया है तकरीबन एक किलो और नली के साथ प्याज हमने लिये हैं दो धर्मियाने बरीक कटे हुए टिमाटर भी दो आदद बरीक कटे हुए सुर्ख मिर्च वन अन हाफ टीस्पून हल्दी पाउडर हाफ टीस्पून सॉल्ट हमने लिया है वन टीस्पून गरमसाला पाउडर वन टीस्पून और गानिशिंग के लिए लेमन एन ग्रीन चिलेज ओयल हमने एक कप लिया है और धनिया गानिशिंग के लिए सुखा धनिया एक चमच और लेसे नदर का पेस दो चमच मिट्टी का बर्तन लिया है अब इसमें हम ओयल डाल देंगे प्यास शामिल करके हम अच्छी तरह भून लेंगे अब इसमें हम गोश शामिल करके गोश का पानी खुश कर लेंगे लसन अदर का पेस शामिल करेंगे और इसको खुब अच्छी तरह भून लेंगे टिमाटर शामिल करेंगे नमक, सुर्ख मिर्च, हल्दी पाउडर और सूखा धनिया शामिल करके इसको भूनाई कर लेंगे गरमसाला पाउडर शामिल करेंगे और इसके साथ चार ग्लास पानी शामिल करेंगे और इसको दो गहंटे के लिए धीमी आज पर पकने के लिए छोड़ देंगे वीवर्ज अब हम इनको चेक करेंगे कि गोश की कंसिस्टन्सी कैसी है ये देखें कितने अच्छे तरीके से गोश पक चुका है और पानी भी सारा खुश्क हो गया है अब मैं आपको दिखाती हूँ कि देखें गोश किस्तना टेंडर हो चुका है मिट्टी के बरतन की वज़ा से और धीमी आग की वज़ा से गोश बहुत अच्छे तरीके से अंदर से गल चुका है ये देखें हारी मिट शामिल करेंगे और ओयल के निकलने तक हम इसको पकाते जाएंगे जब गोश अच्छी तरह ओयल छोड़ देगा फिर हम इसको नेक्स स्टेप की तरफ ले जाएंगे पानी शामिल करेंगे तकरीबन तीन गिलास और इसको अच्छी तरह पकने देंगे ताके इसकी ग्रेवी बहुत अच्छी सी पक जाए ये शौरबा बहुत अच्छा सा यक्चान हो जाए अब ये तयार है हम इसको किसी भी बर्दन में डिश आउट कर लेंगे ये हमारी बॉंग नली तयार है हरी मिर्चों हरा धनिया और लेमन से इसकी गानिशिंग करेंगे फ्रेंट्स ये नली बॉंग तयार है आप इसको उबलेवे चाबलों के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं और नान के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसांद आए तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब मैं चैनल और अच्छी अच्छी वीडियो के लिए कमंड करें